Hello children, good morning. Today I am going to teach you Hindi subject chapter number चार अपने बारे में। So let's begin. Question number one आपको पूछा गया है इसमें कि इसमें वन नंबर पता है क्वेश्चन कि खाली जगह भरकर अपना परिचय दीजिए, यानी अपना परिचय देना है, अपने आप का परिचय देना है इसमें कि हम चौथी फोर कक्षा में पढ़ते हैं तो जिस जिसकी बुक है वो अपना परिचय देंगे इसमें। मैं इधर आपको दिखाया हुआ है, जैसे आप अपना नाम लिखेंगे उसमें, कि जिसकी बुक है वो अपना नाम लिखेंगे इसमें। कि खाली जगह में भरकर अपना परिचय दीजिए, जैसे इसमें वन नंबर में बताया है मेरा नाम मुबस्सिरा है, मेरा नाम मुबस्सिरा है। आपको अपना खुद का नाम बताना है। टू नंबर में चार कक्षा में पढ़ता हूँ पढ़ती हूँ, जो मैं चार कक्षा में लड़का है तो मैं चार कक्षा में पढ़ता हूँ लिखेगा, और लड़की है इसमें लड़की बताई है मुबशिरा, तो हम पढ़ता हूँ को कट करेंगे तो उसमें पढ़ती हूँ आएगा। मैं चार कक्षा में पढ़ता हूँ पढ़ती हूँ, तो आपको जो लागू पड़ता है वो करना है। जैसे कि बॉय है तो पढ़ता हूँ लिखेगा और गर्ल है तो पढ़ती हूँ लिखेगी। थ्री नंबर मैं अहमदाबाद नामक गांव में शहर में रहता हूँ रहती हूँ, तो अहमदाबाद है वो गांव नहीं है शहर है, तो अपने गांव को कट करेंगे। अहमदाबाद है वो शहर है, तो मैं अहमदाबाद नामक शहर में रहता हूँ। लड़का है तो रहता हूँ लिखेगा और लड़की है तो रहती हूँ। मैं अहमदाबाद नामक शहर में रहती हूँ। अभी फोर नंबर, मेरे पिता का नाम यूसुफ है, यानी आपके फादर का नाम लिखना है, पापा का नाम लिखना है। इधर आपके पापा का नाम क्या है वो लिखेंगे आप, कि पहले में तुम्हारा नाम लिखना है, इधर फोर नंबर में आपके पापा का नाम लिखना है कि मेरे पिता का नाम जो भी है वो आपको लिखना है। इसमें यूसुफ लिखा है कि मेरे पिता का नाम यूसुफ है। फाइव नंबर पाँच नंबर में दिया है मेरी माँ का नाम आशिया है। आपकी मम्मी का नाम जो है लिखना है कि मेरी माँ का नाम आशिया है। अभी इसमें देखो सिक्स नंबर में मेरे भाई का नाम खाली जगह है, तो आपके भाई मैंने डैश की है, जो जिसके भाई बहन है उसके नाम लिखेंगे उसमें, हम कि मेरे भाई का नाम जो भी है लिखना है आपको। मेरी बहन का नाम उमरा है।
मेरी बहन का नाम उमरा है। आपका जो है वो लिखना है। एक नंबर में दिया है, मेरे चाचा का नाम खाली है। तो आपके चाचा का नाम लिखना है। आपका चाचा का नाम क्या है वो लिखेंगे आप। नाइन नंबर, मेरी बुआ का नाम खाली जगह है। तो बुआ का नाम क्या है वो भी आपको लिखना है इसमें। टेन नंबर, आपके परिवार में कौन कौन है? राइट या रॉन्ग चिन्ह लगाइए। आपके परिवार में कौन कौन है उसको आपको राइट या रॉन्ग चिन्ह लगाना है। जैसे माता तो राइट, अपनी मम्मी रहती है तो राइट आएगा। पिता, पापा रहते राइट। भाई है तो राइट, नहीं है तो रॉन्ग करेंगे। बहन राइट। अभी ये देखो पुस्तक बुक में जिसके, जिसका नाम मुबशरी लिखा है उसका भाई नहीं होगा तो उसने उसको क्रॉस किया हुआ है, लेकिन आपका भाई है तो आपको राइट बताना है। दादी राइट, दादा राइट, चाचा राइट, चाची राइट, नाना रॉन्ग, क्योंकि नाना अपने घर में नहीं रहते, आपके परिवार में नहीं रहते। नानी रॉन्ग, फूफा राइट, फूफी राइट। भी आपके परिवार में कौन कौन है उसके बारे में राइट या रॉन्ग चिन्ह लगाना है इसमें। अभी इसमें आपको इलेवन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि मेरे दोस्त, मेरी सहेली का नाम, आपको बॉयज है तो मेरे दोस्त सहेली, मेरी सहेली कट करना है कि मेरे दोस्त का नाम जो भी है वो लिखना है आपको। अब ये लड़की है तो उसने लिखा है मेरे, यानी मेरे को आपको कट करना है। मेरी सहेली का नाम अर्शी है, मेरी सहेली का नाम अर्शी है, तो वो मेरे दोस्त उसको कट करेंगे। और जो बॉयज है तो मेरी सहेली को कट करना है, अपने दोस्त का नाम लिखना है। ट्वेल्व नंबर, मुझे क्रिकेट खेल पसंद है। उसने क्रिकेट लिखा है, लेकिन सबका अलग अलग गेम होती है, तो आपको जो अच्छा लगे उसके बारे में लिखना है। ज़्यादातर तो सब लोग क्रिकेट ही पसंद करते हैं, लेकिन आपकी जो फेवरेट गेम है उसका नाम लिखना है कि मुझे क्रिकेट खेल पसंद है। थर्टीन नंबर, मेरे अध्यापक, मेरी अध्यापिका का नाम साजिदा है। अध्यापक यानी सर है, तो सर है तो सर का नाम लिखेंगे, और मेरी अध्यापिका का नाम यानी टीचर है तो उसका नाम लिखेंगे। उसने साजिदा है लिखा है कि मेरी अध्यापिका का नाम साजिदा है।
फिफ्टीन नंबर, मेरे अध्यापक मैंने बताया आपको वो लिखना है। फोर्टीन नंबर, मैं सुबह छः बजे उठता उठती हूँ। तो बॉयज़ से तो लिखेंगे मैं सुबह छः बजे उठता हूँ और गर्ल्स होती तो लिखेंगे मैं सुबह छः बजे उठती हूँ। पंद्रह नंबर में जज बनना चाहती हूँ, चाहता हूँ और चाहती हूँ तो मैं जज बनना चाहता हूँ, मैं जज बनना चाहती हूँ, उसको कट करना है। सिक्सटीन नंबर में आपको दिया है मेरी पसंद। अभी आपकी पसंद क्या है वो आपको बताना है। एक्सरसाइज नंबर सत्रह दिया है उसमें कि मुझे नापसंद है, मुझे नापसंद है वो बताना है कि झूठ बोलना उसे नापसंद है, मारना नापसंद है, झगड़ा करना नापसंद है और दूसरों की बुराई करना नापसंद है। आपको जो नापसंद है उसके बोल लिखना है इधर आपको। उसने वो बताया है कि मारना, झगड़ा करना, दूसरों की बुराई करना, वो सब उसको नापसंद है। झूठ बोलना आपको एग्जाम्पल में बताया है कि झूठ बोलना तो मारना, झगड़ा करना, अपने दोस्तों को मारते रहते हो ना, किसी की आदत होती है किसी को मारने की। अभी क्वेश्चन नंबर टू, प्रत्येक शब्द के दो दो बार लिखिए। प्रत्येक शब्द को दो दो बार लिखिए। अभी आपको चाचा दिया है, चाचा, तो चाचा को हम दो बार लिखेंगे। चाचा कितने टाइम लिखेंगे? टू टाइम। दूसरा है भाई, भाई तो भाई के हम दो बार लिखेंगे, भाई। तीसरे में दिया है बहन, बहन तो बहन को हम दो बार लिखेंगे। चौथे में कक्षा, कक्षा तो कक्षा को हम दो बार लिखेंगे। पांच में चौथी तो चौथी को हम दो बार लिखेंगे। छह नंबर शिक्षिका, शिक्षिका तो हम शिक्षिका को दो बार लिखेंगे। सेवन नंबर पिता, तो पिता को लिखेंगे दो बार। एट नंबर माँ, तो माँ को हम दो बार लिखेंगे।
नाइन नंबर बुआ तो बुआ को हम दो बार लिखेंगे। टेन नंबर गाँव तो गाँव को हम दो बार लिखेंगे। इलेवन, ग्यारह नंबर में दादा दादा को दो बार लिखेंगे। बारह नंबर में विद्यालय तो विद्यालय को दो बार लिखेंगे। जैसे वन में दिया है चाचा, भाई, बहन, कक्षा, चौथी, शिक्षिका, पिता, माँ, बुआ, गाँव, दादा, विद्यालय। प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर तीन, उदाहरण के अनुसार खाली जगह में उचित शब्द लिखिए। उदाहरण के अनुसार खाली जगह में उचित शब्द लिखिए। अभी उदाहरण आपको दिया है कि पिता माता, पिता माता, वो हिसाब से अपने दूसरे वर्ड्स दिए हैं, वो उदाहरण हिसाब से हम लिखेंगे। जैसे चाची दिए तो चाचा आएगा, तो चाचा चाची, चाचा चाची। इधर भाई दिया है तो बहन आएगी, भाई बहन, भाई बहन। फूफी है तो फूफा, फूफा फूफी, फूफा फूफी। दादी है तो इधर दादा आएगा, दादा दादी, दादा दादी। मौसा मौसी, मौसा मौसी। मामा दिया है तो मामी, मामा दिया है तो मामी। नाना है तो नानी, नाना नानी। अभी फिर से देखो, पिता माता, चाचा चाची, भाई बहन, फूफा फूफी, दादा दादी, मौसा मौसी, मामा मामी, नाना नानी। अभी एक्सरसाइज नंबर फोर चार दिया है, सुंदर अक्षरों में लिखिए या कि आपको ये सेंटेंस दिए, पूरा वाक्य दिए, उसको सुंदर अक्षर में लिखना है। जैसे कि मैं विद्यार्थी हूँ, मैं विद्यार्थी हूँ। तो मैं विद्यार्थी हूँ, वो आप लिखेंगे। मैं विद्यार्थी हूँ। दूसरे में आपको दिया है, मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ। मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ तो वे आप लिखेंगे, मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ। मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ। थ्री नंबर, मैं चौथी कक्षा में पढ़ती हूँ। ये बॉय से विद्यार्थी बताया है, जो लड़का है तो पढ़ता हूँ लिखेगा और इसमें लड़की दी है तो मैं चौथी कक्षा में पढ़ती हूँ तो वो लड़की होती है, मैं चौथी कक्षा में पढ़ती हूँ। फिर आपको दिया है, हमारी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है। हमारी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है। हमारी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है। इसमें आपको फाइव नंबर दिया है। फाइव नंबर, कोष्टक से उचित शब्द चुनकर खाली जगह भरिए। कोष्टक से उचित शब्द चुनकर खाली जगह भरिए। मैं, मुझे, मेरी, मेरे। मैं, मुझे, मेरी, मेरे। इसमें आएगा, मैं लड़की हूँ। मैं लड़की हूँ। दो नंबर, मेरे पिता किसान है। मेरे पिता किसान है। थ्री नंबर, मेरी माता घर काम करती है। मेरी माता घर काम करती है। चार नंबर, मुझे खेलना अच्छा लगता है। मुझे खेलना अच्छा लगता है। अभी वन नंबर में आपको दिया है, मैं लड़की हूँ। दो नंबर में दिया है, मेरे पिता किसान है। थ्री नंबर पता है, मेरी माता घर काम करती है। फोर नंबर, मुझे खेलना अच्छा लगता है।
अभी प्रश्न नंबर सिक्स दिया है, छह नंबर का। सोचिए और लिखिए, सोचना है, विचारना है और उसको लिखना है। सोच के लिखना है। जैसे पिता के पिता पिता के पिता क्या कहलाएँगे अपने? दादा। पिता के पिता, दादा। माता के पिता, अपनी मम्मी के पापा को क्या कहेंगे हम? नाना। माता के पिता, नाना। पिता की माता, दादी। अपने पापा की मम्मी को क्या बोलेंगे? दादी। माता की माता, नानी। अपनी मम्मी की मम्मी नानी हुई। माता की माता, नानी। पिता के भाई, चाचा। पिता के भाई, चाचा। माता के भाई, मामा। मेरी मम्मी के भाई को हम मामा बोलेंगे। माता के भाई, मामा। पिता की बहन, फूफी। अपनी फूफी लगेगी ना, फूफी, फोई, आंटी। पिता की बहन, फूफी। माता की बहन, मौसी। माता की बहन, मौसी। बहन के पति, अपनी बहन के जो मिस्टर होते हैं, पति होते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे? जीजा जी। क्या बोलेंगे? जीजा जी। बहन के पति को जीजा जी। एक बार फिर से देखें, पिता के पिता दादा, माता के पिता नाना, पिता की माता दादी, माता की माता नानी, पिता के भाई, पापा के भाई होते उसको चाचा, माता के भाई मामा, पिता की बहन फूफी। अपने पापा की बहन को हम फूफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फूफी। और पापा के बहन के जो पति होते हो उसको क्या बोलेंगे? फूफा। क्या बोलेंगे उसको? फूफू बोलते हैं ना, फूफा बोलते हैं हम लोग। माता की बहन मौसी या खाला, अपनी खाला। माता की बहन मौसी।
और अपने बहन के पति जीजा जी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? जीजा जी। देखो, दादा, दादी, चाचा, फूफी, नाना, नानी, मामा, मौसी, जीजाजी। अभी अपने चाचा के लड़के को हम पितराई भाई बहन, इसको पितराई भाई बहन बोलते हैं, अपने कजिन बोलते हैं। जो अपने रिलेटिव के भाई बहन होते हैं उसको कजिन। समझ गए? ओके, अंडरस्टूड।